Overview of Drupal पर spoken tutorial में आपका स्वागत है। इस tutorial में हम निमने करना सीखेंगे Content Management System Drupal Drupal की मुख्य विशेशताएं इस श्रंकला का Overview पहले हम समझते हैं कि Drupal क्या है। Drupal प्री और Open Source Content Management System है। CMS क्या है। यह पुराने दिनों की तरह नहीं है जहां हमारे पास server पर बहुत सी HTML files upload की हुई होती थी। पारमपरिक तरीके से प्रतेक web page अपनी खुद की HTML files रखता है। अब यह बहुत अलग है। प्रतेक page बहुत से components उप्योग करके बनाया जाता है। प्रते component बिन बिन स्थानों से आ सकता है। यह components कुछ programming logic को प्योग करके शीगरता से सयोजित किये जाते हैं। जहां आप देख रही हैं, मानिए एक desktop या एक mobile पर उसके आधार पर यह भिन हो सकता है। तहां से इसे कौन देख रहा है, इसके आधार पर यह बदल सकता है। आप भारत से इसे देखने वाले एक विध्यारती हो सकते हैं। यह आप Singapore से कुछ खरीदने वाले ग्राहक हो सकते हैं। आप में से प्रतेक एक अलग page देख सकते हैं। CMS इस प्रदर्शन लॉजिक के समर्थन में एक प्रोग्राम है। यह भहुत सी प्रोग्रामिंग कारेशमताओं जैसे PHP, Ajax, JavaScript आधी उप्योग करता है। सारे CMS समाने तहा किसी भी फॉर्मेटिंग के बिना जानकारी विशेवस्तु को संचित करने के लिए एक database उप्योग करते हैं। विशेवस्तु की फॉर्मेटिंग अलग से की जाती है। CMS गैर तकनी की यूजर से भी आसानी से एक website व्यवस्थित करवाता है। Drupal एक SSMS है जो open source है जिसका मतलब code मुफ्त रूप से उपलब्द है। कोई भी इसे डाउनलोड कर सकता है और बदल सकता है। Drupal को सन 2000 में ड्रीज भूट्यार्ट द्वारा स्थापित किया गया था जब वो विध्यार्थी थे। चुकि यह open source है तो हजारों लोगों ने code संशोधित करने में मदद की है। वे फिर इसे छोटे संशोधनों के साथ वो समुदाय यानि community को वापस करते है। Drupal समुदाय एक बहुत बड़ा और आपस में अच्छी तरह से जुड़ा हुआ open source समुदाय है। इस समुदाय में developers, site builders, volunteers हैं जो Drupal को वैसा बनाते हैं जैसा आज यह है। यह बताता है कि Drupal में come for the code, stay for the community। शायद समान कारण के लिए आप इस समुदाय से जुड़ेंगे। आगे मैं Drupal की 10 मुख्य विशिष्टाओं को सूची बद्द करती हूँ। 1. Drupal मुफ्त और पूरी तरहन से open source है। कोई भी source code को डाउनलोड और संशोधित कर सकता है। यदि आप developer हैं तो भी Drupal बहुत उपयोगी है। 2. Drupal कारे के अनुकूल है। Drupal आज तक उपलब्द सबसे ज्यादा अनुकूल निये systems में से एक है। Drupal जटल website जिने बहुत से अलग-अलग custom data structures की आवशकता होती है। पर भी अच्छी तरह कारे करता है। बनाने वाले इसे CMS और एक border web development platform दोनों तरह से उपयोग कर सकते हैं। 3. Drupal mobile पर भी कारे करता है। हम अपने चुने हुए किसी भी mobile से अपनी Drupal साइट पर प्रत्यक पेज को देख और प्रबंद कर सकते हैं। 4. Drupal बड़े projects के लिए बहुत अच्छा है। whitehouse.gov से weather.com और Dallas Cowboys तक Drupal कोई भी project हैंडल कर सकता है। Drupal की उपयोगिता जटल websites में ज्यादा दिखाई देती है। यह उन लोगों के लिए सरवत्तम समधानों में से एक है जो एक विशेशता संपन्न website बनाना चाहते हैं। और यह बड़े उध्यमों के लिए भी बहुत उपयोगत है। 5. Drupal अनुकूल, सामाजिक और खोजनिये है। Drupal अपनी साइड और अपनी विशेवस्तु ढूणने में लोगों की मदद करता है। Drupal साइड के संपादकों को टैग्स, विवरण, कीवर्ड और आसानी से एक्सिस की जाने वाली यूरल्स को जोडने की अनुमती भी देता है। 6. Drupal सुरक्षित है। Drupal नियमित सिक्योरिटी अपडेट्स के द्वारा हमारी साइड को सुरक्षित रखता है। Hash passwords, Sessions IDs, जो Permissions बदलने पर बदल जाती हैं, Text Format, Permissions, User Input को प्रतिबंदित करते हैं और भी बहुत कुछ। Drupal सुक्योरिटी को बहुत गंभीरता से लेता है। Number 7, हम उन हजारों मॉडियोस को प्योग करके जो Drupal साइट पर विशेशताएं जोडते हैं, Drupal साइट का विस्तार कर सकते हैं। किसी भी विशेशता के बारे में सोचें और बहुदा किसी ने एक मॉडियोल बनाया है और इसे मुफ्त उपलब्द करवाया हुआ है। हम उसी साइट पर विविद थीम्स या थीम्स के वर्जन्स रख सकते हैं। तब भी अपने वेब साइट डेटा के द्रश्यमान पदर्शन पर पूरी तरह से नियंतरन रख सकते हैं। नंबर एट यदि आपको मदद चाहिए तो द्रूपल का मददगार समुदाय है और जो बहुत बड़ा है। पूरे विश्व में द्रूपल के आयोजन है। लोकल आयोजन दुपल कैम्प कहलाते हैं और प्रतेक वर्ष पूरे विश्व में प्रमुख दुपल कौन्स होते हैं। बहुत सक्रिये फोरम्स, यूजर ग्रोप्स और आयार्सी चैट्स हैं जो दुपल समर्थन को समर्पित हैं। नमबर नाइन, दुपल की कुछ बहुत बड़ी और अनुभवी कम्पनिया हैं। इस श्रंगला के लिए पार्टनर, एक्विया, दुपल की सबसे बड़ी कम्पनी है। बारत में दुपल की साट से ज्यादा सर्विस कम्पनिया हैं। स्वतंत्र रूप से काम करने वाले भी बहुत हैं जो दुपल जानते हैं। नमबर टैन, दुपल सब जगा है। इस रेकॉर्डिंग के समय 1.2 मिलियन वेबसाइट से भी ज्यादा है। दुपल पूरे वेब का 3% और उच 10,000 वेबसाइट का 15% रन करता है। दुपल, सरकारों, शिक्षा, नन प्रॉफिट्स और बड़े उध्यमों में बहुत प्रचलित है। टुटॉरियल्स की इस श्रंकला में हम निमनुविशन सीखेंगे। दुपल कैसे संस्थापित करते हैं। हम दिखाएंगे कि दुपल और अन्य संस्थापित करते हैं। लगबख सभी ये कर सकते हैं। इसके लिए आपको लिनक्स या विंडोस का जानकार होने की जरूरत नहीं है। कंटेंट कार्यप्रवहा। यहां हम सीखेंगे कि वेबसाइट की बुनियादी विशेवस्तु दुपल में कैसे सुव्यवस्तित की जाती है। हम एक सरल वेबसाइट विशेवस्तु भी बनाएंगे। बहले ही आप इसे वर्ड प्रोसेसर में एडिट कर रहे हो। फिर हम कुछ प्रभावशाली विशेश्ताइं सीखेंगे जो दुपल को अधितिय बनाती है। वेब विशेवस्तु अनेक विशेवस्तुओं के कारेक्रम संबंधित फॉमेट हुए प्रदर्शन आदी के बीच संबंध है। दुपल का विस्तार कैसे करते हैं। दुपल की दूसरी सबसे प्रभावशाली विशेश्ता है मॉडियूल्स और एक्सेंशन्स। पहले उल्लिखित जैसा ही लगबक किसी भी विशेश्ता के लिए जिसकी आपको जरूरत है एप की तहां एक मॉडियूल होता है। दस या हजार मॉडियूल्स होते हैं। सुन्दर डिस्पले बनाने की जरूरत होती है। लेयाउट भाग में हम सीखेंगे कि वेबसाइट की दिखावट को आसानी से कैसे बदरते हैं। मॉडियूल्स की तरहां लेयाउट या थीम्स भी समुदाय के योगदान करने वालों की तरहां उपलब्द होती हैं। भिन चीजें करते हैं। पीपल प्रबंदन भाग में हम सीखेंगे कि भिन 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 रोल्स को कैसे सेट करते हैं और उन्हें भिन भिन अनुमतियां कैसे देते हैं। साइट को ठीक से प्रबंदन कैसे करते हैं। अंतता आकेरी भाग में हम सीखेंगे कि दुपल के कोड का प्रबंधन कैसे करते हैं। साइट को सुरक्षा और इफ्थिर्ता के लिए अपडेट रखना महत्वपूर्ण है। साइट को आसानी से एक्सेस करने के लिए नई विशेशताएं प्राप्त करना भी बहुत सहायक है। इसके साथ हम इस टुटोरियल के अंत में आ गए हैं। इसे सारा इशित करते हैं। इस टुटोरियल में हमने नेमन के बारे में सीखा। दुटोरियल का परिचे, दुटोरियल की मुख्य विशेशताएं और इस दुटोरियल श्रंखला का ओवरव्यू। यह वीडियो एक्क्यूया और ओस ट्रेनिंग से लिया गया है। और स्पोकन टुटोरियल प्रोजेक्ट आया टी बॉंबे द्वारा संशो दिद किया गया है। नेमने लिंक पर उपलब्द वीडियो स्पोकन टुटोरियल प्रोजेक्ट को सारा अशित करता है। क्रपया इसे डाउनलोड करें और देखें। स्पोकन टूटोरियल प्रोजेक्ट टीम का रिशालाएं चलाती है और प्रमाण पत्र देती है। अधिक जानकारी के लिए क्रपया हमसे संपर्क करें। स्पोकन टूटोरियल प्रोजेक्ट NME ICT मानव संसाधन विकास मंत्राले और NBLI संस्कृती मंत्राले बारा सरकार द्वाराने दिवद्ध है। IIT बॉंबे से मैं शुरुति आरे आपसे विदा लेती हूं। हमसे जुडने के लिए धन्यवाद।